मित्रों, स्वागत है आप सभी का। आज हम ऊर्जा के पारंपरिक और गैर पारंपरिक स्रोत के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले ये जानिए कि ऊर्जा किसे कहते हैं। ऊर्जा का ऐसा है कि कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा या एनर्जी कहा जाता है। और ऊर्जा का जो मात्रक है, ऐसा ही मात्रक जूल है, और जिसे कि जेम्स प्रिस्कॉट जूल, जिनका कि अठारह सौ अठारह में जन्म हुआ था और अठारह सौ नवासी में मृत्यु हुआ था, और ये एक ब्रिटिश भौतिक वेत्ता या भौतिक विज्ञानी थे, इनके नाम पर ऊर्जा के मात्रक को जूल दिया गया। अब जैसा कि कहा कि ऊर्जा के पारंपरिक और गैर पारंपरिक स्रोत। अब ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत ऐसे होते हैं जिनका नवीनीकरण नहीं किया जा सकता, यानी कि जो समाप्य संसाधन हैं ऊर्जा के, उन्हें पारंपरिक स्रोत कहा जाता है, जिसमें कोयला और पेट्रोलियम पदार्थ आदि शामिल हैं। जबकि जो गैर पारंपरिक स्रोत हैं उन्हें नवीकरणीय स्रोत कहा जाता है, यानी कि जिनका कि रिसाइकल या पुनर्चक्रण किया जा सकता है उन्हें नवीकरण या गैर पारंपरिक स्रोत कहा जाता है। इसमें सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा आदि शामिल हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा जरूर बताएं।